Netanagri is brought to you by PagarKhata. Download the app now.
मालिक, क्या इस बार भी लेट होगा पगार?
पप्पू का, राजू का, छोटू का, सबके पगार का हिसाब करेगा तेरा मालिक मिनटों में।
वो कैसे?
पगार खाता के आकर्षक फीचर्स के साथ, क्योंकि स्टाफ खुश रहेगा तभी तो बिजनेस आगे बढ़ेगा।
आज ही पगार खाता डाउनलोड करें।
अगर आपको पता चले कि आप बनने के बाद आप अगला सवाल अमन कुमार का है, क्या आप कभी Kangana ranaut का इंटरव्यू लेना पसंद करेंगे? I need a team, a huge team of fact checkers जब मैं Kangana ranaut जी का इंटरव्यू करूं, क्योंकि वो कमाल हैं, वो अद्भुत हैं, वो क्या बोलती हैं, मतलब वो अविश्वसनीय है। और तो मैं क्या ही करूं, लेकिन हाँ, एक पत्रकार के तौर पर हमारा ये काम होता है कि समाज की अलग-अलग धाराओं में अलग-अलग विचारों को प्रेषित करने वाले लोगों से हम बात करें और जो आप लोगों के मन में प्रश्न है, हमारे मन में प्रश्न है, वो पूछें। तो अगर कभी अवसर लगेगा तो हम ज़रूर इंटरव्यू करना चाहेंगे Kangana ranaut का। और मैं उनके अंदर जो एक ट्रांसफॉर्मेशन दिखता है उस पर ज़रूर पूछना चाहूँगा। ख़ास तौर पर जो उनका पिछला दावा है बड़ा दिलचस्प है, वैसे तो बहुत दावे करती हैं वो, कि उन्होंने कहा है कि मैं मेरिल स्ट्रीप और जो वंडर वुमेन बनी थी महिला उनसे भी बेहतर हूँ। उन्होंने अपनी रेंज की बात की है, तो हाँ दिलचस्प होगा। तुषार मधुरम का सवाल है, क्वेश्चन टू you Saurabh, आप प्रियंका गांधी का इंटरव्यू क्यों नहीं ले रहे हैं? देखिए, आप सब लोग कभी पूछते हैं अमित शाह का इंटरव्यू, कभी पूछते हैं असदुद्दीन ओवैसी का इंटरव्यू। Priyanka gandhi कांग्रेस की महासचिव हैं, उत्तर प्रदेश की प्रभारी हैं। उत्तर प्रदेश में चुनाव से पहले हम ज़रूर Priyanka gandhi से बात करने की कोशिश करेंगे। आजकल होता क्या है कि नेता लोग किसी भी पार्टी के हों, अपनी अपनी सहूलियत के हिसाब से इंटरव्यू के लिए राज़ी होते हैं। बड़ी उसकी भी एक लंबी एल्गोरिदम हो गई है। श्रेयस वर्मा का सवाल, sir please recommend books for political thriller stories in context with Indian politics and European politics. भाई साहब, मैं यूरोपियन पॉलिटिक्स बहुत नहीं समझता हूँ। इंडियन पॉलिटिक्स पे बहुत सारी किताबें हैं जिन पर हम लगातार बात करते रहते हैं। एक किताब पता नहीं क्यों ऐसे चमक गई, आपने पूछा, Black Flags Rise of ISIS, ये एक किताब है, इसको आप ज़रूर पढ़िए। मैं अपने बहुत साथियों को बोलता हूँ, बहुत अच्छे ढंग से लिखी गई किताब है, बिल्कुल वो पूरा मंजर, जियो पॉलिटिक्स सब कुछ समझ में आ जाती है। आ, जैस राघव का सवाल है, my question Saurabh sir, Indian food history जानने के लिए किस बुक को रीड करूं? ओहो, इंडियन फ़ूड हिस्ट्री पर बहुत सारा लिखा गया है। आ, जो अभी मुझे इमीडिएटली किताबें याद आ रही हैं उसमें पुष्पेश पंत, उनका, हाँ हिंदी में उनकी किताबें काफ़ी मकबूल हैं।
उनका ही नाम मैं भी लेने वाला था।
राना सफवी की भी एक किताब है पाक कला पर, वो आप देख सकते हैं। और एक किताब मुझे एग्जैक्ट टाइटल ध्यान है, Kayastha food, lost Kayastha food, ऐसे करके एक किताब थी। कायस्थों को सामाजिक संरचना में आ, खाने का खूब शौकीन माना जाता है और हाँ बड़ा आ, उस तरीके के जुमले भी चलते हैं, बड़ा स्वादिष्ट गोश्त बनता है और और तमाम रेसिपीज़ बनती है, तो इसलिए वो किताब थी कायस्थ फूड पर। अर्पण जैन का सवाल है, प्लीज़ रेकमेंड बुक्स, ऑटोबायोग्राफी और biography on army, navy, air force and RAW. एक तो आप भाई साहब काउबॉयज पढ़ लीजिए, मतलब वो बिल्कुल बुनियादी किताब है। आ, इसके अलावा ये हमारे साथी हैं, रखवाले करते हैं, ये बता सकते हैं। जैसे हमने पिछले दिनों किताब वाला किया था, लेफ्टिनेंट जनरल सतीश दुआ से बातचीत की थी। हमारे इंडिया टुडे के साथी हैं शिव अरूर, वो किताबें लिखते रहते हैं। General Manekshaw, field marshal Manekshaw, माफ़ करिएगा, फील्ड मार्शल मानेकशा पर उनके दो एडीसी रहे, दोनों ने किताबें लिखी हैं। मेजर जनरल शुभी सूद ने भी लिखी है और ब्रिगेडियर पंथिक ने भी किताब लिखी है। तो वो पढ़ने में बड़ा मजा आता। I am so fascinated with that fellow. मतलब इसे आप मेरी गलदश्रु भावुकता कह सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों के बारे में पढ़ता हूं तो लगता है कि ये सामने होते तो पांव छूता। फील्ड मार्शल मानेकशा के बारे में पढ़ के क्या आदमी था यार, शेर का बच्चा एकदम बिल्कुल जिसको कहते हैं। वो चाहे सेकंड वर्ल्ड वॉर की लड़ाई हो, उसके बाद की लड़ाइयाँ, उतने जिगरे वाला आदमी, और वी आर ब्लेस्ड कि we had such a fellow. तो उनके बड़े दिलचस्प किस्से हैं इन किताबों में। पर आप बताइए आर्मी नेवी एयरफोर्स पर पढ़ने के लिए।
मैं इसको मैं नेक्स्ट टाइम ही आंसर कर पाऊंगा, मुझको ढूंढ कर ढूंढना पड़ेगा, है ना, कि आपको अगर किताबें चाहिए तो कौन सी पढ़नी चाहिए।
चलिए इस सवाल को मार्क कर लीजिएगा प्रोड्यूसर साहब अर्पण के। अच्छा, और अगला सवाल गौरव धींगरा का है। भैया एक बात बताओ, ये सुंदर सुंदर शॉल और कुर्ते कहाँ से लाते हो? इनक्रेडिबल इंडिया, खादी में सेल लगती है। आप अगर किसी शहर में रहते हैं तो आपके यहाँ खादी के भंडार होंगे, खादी ग्रामोद्योग के भंडार होंगे। दिल्ली और तमाम शहरों में तो बहुत बड़े बड़े हैं। खादी के कुर्ते पहनिए, खादी खरीदिए, आसपास बढ़िया कोई टेलर भैया तलाशिए, अपनी नाप के लंबे और शॉर्ट कुर्ते पहनिए, सस्ते, मजबूत, टिकाऊ और हैंडलूम को इससे बढ़ावा मिलता है। और जब मैं ये बोल रहा हूँ तो आज संयोग की बात है कि मैंने कुर्ता नहीं पहन रखा है। कभी-कभी हमारा भी मन करता है जो किनारे शर्टें टी शर्टें रखी हैं उन तक नज़र डालने का। आ, शॉल और मेरे ख्याल से आप गमछों की बात कर रहे हैं, उसके लिए भी देश में जहाँ भी घूमने जाएं लगभग हर जगह हथकरघे का काम होता है, अलग अलग कलाकारियाँ होती हैं। जैसे मैं अगले महीने उड़ीसा जा रहा हूँ तो संबलपुर में वहाँ पर बड़ा काम है कपड़ों का, तो मैं वहाँ से अपने परिजनों के लिए साड़ी लाऊंगा, सूट लाऊंगा, गले में पहनने के लिए कुछ स्कार्फ लाऊंगा। मैं महेश्वर महेश्वर गया था, महेश्वर बोल दिया था तो बड़ी डांट पड़ी थी दुनियादारी में। तो वहाँ से, बनारस से, जहाँ भी जाएँ तो आपको वहाँ का स्थानीय वो मिल जाएगा और फिर धीमे धीमे ये जुटता रहता है। एक आखिरी सवाल है शिवम तिवारी का, कौन सी ऐसी तीन शख्सियत हैं जिनका अभी तक आपने साक्षात्कार नहीं किया परंतु आप करना चाहते हैं, और अगर आपको भूतकाल में जाने का अवसर मिले तो भारतीय इतिहास में किन तीन लोगों का आप साक्षात्कार करना चाहेंगे जो आज हमारे बीच नहीं है? वाह, तो काफ़ी विस्तृत सवाल है। कौन सी तीन ऐसी शख्सियत हैं जिनका अभी तक आपने साक्षात्कार नहीं किया लेकिन आप करना चाहते हैं? आ, पहली शख्सियत है नरेंद्र मोदी, हमारे देश के प्रधानमंत्री। मैं उनसे विस्तार से बात करना चाहता हूँ। दूसरी शख्सियत जिनसे मैं विस्तार से बात करना चाहता हूँ वो हैं ऐश्वर्या राय। जी, मैं स्कूल के दिनों से ताल और हम दिल दे चुके सनम के दिनों से उनका फ़ैन रहा हूँ। और तीसरी शख्सियत जिनसे मैं विस्तार से बात करना चाहूँगा वो मुझे लगता है कि it's a tie, it's a tie. और आ, मैं तीन लोगों से विस्तार में बात करना चाहता हूँ। सोनिया गांधी से, आ, और बहुत रेंज ऑफ क्वेश्चंस हैं कि वो एम्स के पंचम तल पर वो जो झगड़ा होता है नहीं नहीं और हाँ हाँ का कि पॉलिटिक्स में जाना है कि नहीं जाना है, फिर उनका पुत्र मोह, क्योंकि मुझे ध्यान है शायद राजीव शुक्ल ने ये सवाल पूछा था आ, राजीव गांधी से कि आपको क्या लगता है आपके बच्चों में कौन पॉलिटिक्स में जा सकता है, तो राजीव गांधी का जवाब था I think Priyanka has a knack for it, है ना। लेकिन कई लोगों ने, टिप्पणीकारों ने कहा कि भारतीय और इटालियन परिवारों में माताओं का पुत्र मोह, तो मतलब बहुत सारे सवाल हैं, I am sure उनके पास अपने जवाब होंगे। मैं उनसे ये जानना चाहूँगा कि 2004 में असल में हुआ क्या था, है ना। कोई कहता है कि त्याग था, कोई कहता है पॉलिटिकल कंपल्शन था, कोई कहता है सिक्योरिटी था, कोई कहता है फैमिली थी। तो इस तरह के बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब उनसे मिल सकते हैं। आ, लता मंगेशकर जी से, वो भी अगेन बहुत ही श्रद्धा आती है, और वो उन्होंने नसरीन मुन्नी कबीर से बातचीत में अपने एक सपने का जिक्र किया था कि वो मंगेशवाड़ी में एक मंदिर है आ, काले प्रस्तर खंड का बना, और जिसकी सीढ़ियाँ समंदर में उतरती हैं, ऐसा वो एक स्वप्न देखती हैं वहाँ जाते हुए। तो लता जी से बड़ा अद्भुत है, मतलब कि आप सोचो महल का गाना है ना, आएगा आने वाला से रेंज शुरू होती है और कहाँ आके ख़त्म होते हैं, वीर ज़ारा के गाने कब आते हैं, और उसके बाद भी या लगान का गाना तुमरे बिन हमरा को नहीं, साक्षात सरस्वती का वास जिसको कहते हैं। और तीसरा अगेन सचिन तेंदुलकर। पर मुझे लगता है सचिन तेंदुलकर से फिर भी बात हुई महेंद्र सिंह धोनी से अभी खुलकर बात नहीं हुई है। और मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कि लल्लन टॉप मतलब क्या? जब मुझे उदाहरण देने होते हैं तो मैं महेंद्र सिंह धोनी का उदाहरण देता हूँ। It really does not matter कि आपकी शुरुआत कहाँ से हुई है। आप छिंदवाड़ा के पास के एक गांव से, कस्बे से आते हैं, मैं उरई जालौन से आता हूँ, ये मैटर नहीं करता। मैटर करता है कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं ज़िंदगी में। हो सकता है कि औरों के मुकाबले हमें ज़्यादा चुनौतियाँ, लेकिन Mahendra Singh Dhoni is a very fine example. पिताजी चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी, लगातार मेहनत की और अपना मकाम हासिल किया, दो दो वर्ल्ड कप जितवाए। भारतीय इतिहास की बात करूं तो मैं पहला साक्षात्कार करना चाहूंगा चाणक्य का। इंटरनेट वाले चाणक्य नहीं, असली चाणक्य, अर्थशास्त्र के प्रणेता चाणक्य। क्या व्यक्ति रहा होगा यार, अद्भुत। दूसरा इंटरव्यू, एक्चुअली इसकी मेरी बड़ी लंबी लिस्ट है, दूसरा मैं करना चाहूंगा अशोक का। अशोक बिंबिसार के फेवरेट पुत्र नहीं थे, फेवरेट पत्नी से भी पुत्र नहीं थे। तक्षशिला में, देखिए चाणक्य का भी जिक्र हो रहा था, तक्षशिला में विद्रोह जब नहीं दबता है सुषेण से तो इनको भेजा जाता है। फिर ये उज्जैन आते हैं गवर्नर बन के, प्रेम होता है। आप सोचिए एक सत्रह अठारह साल का लड़का और वहां से शासन कर रहा है, और फिर पाटलिपुत्र जाते हैं और क्लेम करते हैं, और उसके बाद कितना मेजर शिफ्ट होता है। और मैं उस मेजर शिफ्ट को एक ड्रामा की तरह नहीं देखना चाहता हूं कि एक दिन अचानक उन्होंने तय किया और हथियार डाल दिए, क्योंकि उस बुद्धिस्ट व्यवस्था में भी सुरक्षा की संरचनाएं रही होंगी। तो और तीसरा मैं ललितादित्य पीठ का इंटरव्यू करना चाहूंगा।
ये कौन है?
हाँ, यही दुर्भाग्य है हमारे देश का।
अरे हाँ।
आपकी गलती नहीं है, आपकी गलती नहीं है, हमारे देश के इतिहास लेखन की ऐसी गलती है। हमारे देश का इतिहास लेखन आ, बहुत लंबी बहस है, दुरुस्त नहीं हुआ है निखिल। बहुत ही दिल्ली सेंट्रिक और नॉर्थ सेंट्रिक इतिहास है।
हम्म ये है।
हमें राजेंद्र चोल के बारे में उतने विस्तार से क्यों नहीं बताया जाता जितना अशोक या अकबर के बारे में बताया जाता है। ललितादित्य पीठ कश्मीर के एक प्रतापी शासक थे और उनकी, उनके शासन की जो सीमाएं थी, आप सोचो बंगाल से लेकर ईरान तक, इराक ईरान तक, आप समझ रहे हैं। और हम ललितादित्य पीठ के बारे में नहीं जानते हैं क्योंकि उतने विस्तार से नहीं बताया गया। कश्मीर में सातवीं आठवीं नवीं शताब्दी में चाहे वो साहित्य का लेखन हो, जैसे आप किसी से पूछेंगे कि आ, हिंदी, आप प्रेमचंद को जानते हैं, जानते हो, कालिदास को जानते हैं, चेतन भगत को जानते हैं, अमीश को जानते हैं, नो शेक्सपियर को जानते हैं, इनको जानते हैं, अभिनव गुप्त को कितने लोग जानते हैं? लोगों का दोष नहीं है, थोड़ा तो है, पर वो किस तरीके से पढ़ाया गया, किस तरीके, मतलब हमें कोई दूसरा चाहिए इंट्रोड्यूस करने वाला। तो ललितादित्य पीठ के मैं शासनकाल के बारे में जानना चाहूंगा और ये एक लंबी श्रृंखला है जिसमें अकबर भी आएंगे, जिसमें छत्रपति शिवाजी महाराज आएंगे, जिसमें कई लोग आएंगे जिनका इंटरव्यू करना चाहेंगे। गांधी जी,
अरे
इतने सवाल हैं मेरे पास उनसे पूछने के लिए।
गांधी जी के साथ तो बरगद कर लीजिएगा एक।
गांधी जी के साथ तो मैं एक बरगद कर सकता हूं। और मुझे ऐसा लगता है कि आ, हम लोग हम लोगों को लगता है ना कि हम कुछ मुश्किल सवाल पूछें जो दूसरे लोग पूछने से बचते हैं, उसमें मेरे कम से कम लेवल पे ये बदमाशी नहीं रहती कि फंसा दिया। मैं निखिल कोई भी सवाल चाहे फिल्म वालों से करूं, पॉलिटिशियन से, मैं फंसाने के लिए नहीं करता हूं। मुझे वो हेडलाइन नहीं चाहिए। मैं ये जानना चाहता हूं, मेरे सामने चाहे अमित शाह बैठे हैं, चाहे राहुल गांधी बैठे हैं, चाहे प्रियंका चोपड़ा बैठे, कोई भी, कि ये इनके दिमाग में है क्या। जब इन्होंने ये बयान दिया या इन्होंने ये फैसला लिया तो इनके तर्कों की ज्यामिति क्या बनती है, मैं वो जानने में मेरी दिलचस्पी रहती है। तो गांधी जी का तो इंटरव्यू जरूर, सुभाष बाबू से भी। और मैं आजकल जो हिंदू धर्म की व्याख्याएं हो रही, स्वामी विवेकानंद से पूछना चाहूंगा कि वो उनका क्या सोचना है इस पे। तो बहुत बहुत लंबी सूची है ये, बहुत लंबी। मैं तुलसीदास जी से पूछना चाहूंगा कि जब वो बनारस के घाट पे बैठ के वहां के जो पोंगा पंथी थे, अरे तुम जनभाषा में कैसे लिख सकते हो, संस्कृत में, शास्त्रों की भाषा संस्कृत है, तो उन्होंने, या जब कबीर दास जी अपना मठ छोड़कर जाते हैं मगहर, क्या क्रांतिकारी व्यक्तित्व यार हमारे, कैसे कैसे पुरखे हुए हैं, लेकिन हम पता नहीं कहाँ अटके रहते हैं।